हाई फ्रेंज कैसे आप वेलकम टुमाई चेनल फ्रेश निखार मैं शर्दधा आज आपको बताऊंगी कि आप चहरे पे इस्टेंट ग्लो कैसे लाए इधिया आपको गूमने जा रहे है या कहीं सड़नली आपके जाने का प्लान मन्या तो इस्टेंट ग्लो आपके चहरे पे कैसे आएंगा ऐसी क्या चीज का यूज किया जाए ताकि आपके चहरे पे बहुत अच्छा ग्लो आएगा तो आप मेरा चेनल को लाश्ट तक देखिए मेरे वीडियो का आप लाश्ट तक देखिए ताकि आपको पता चलेंगा कि ऐसी घरेलू कून सी चीज है जिसका आपकने लगे और बहुत अच्छा ग्लो इंग होई तो आएए देखते हैं मेरा चेहरा पहले से ही क्लीन कर ली हूँ मैंने इसे बाद मैं डायरेक्ट ली अपलाइ कर लूँगी यदि आप चेहरा क्लीन नहीं है तो पहले आप चेहरे को नॉर्मल पानी से क्लीन कर लेजी उसे बाद इसे अपलाइक करें इसके लिए मैं क्या करूंगी थोड़ा सा एलोई राजी लूँगी तो मैं अपने हाथों पर ही ले ले लीती हूँ जितना में लगेंगा उतना ही मैं लूँगी इतना हो जाएंगा मुझे अब मैं इसमें लूँगी विटामिन ए की ये कि मैंने गृफ्ञिकना लिए अब इसको मैं अच्छे से मिला हम और हाथ में ज्यादा आपको बनाने के रखने की जरूद hopping भी नहीं कुरत बनागे ही लागा सकती या फिर ज्यादा बना कर रखना है तो आप अपकशे लगा जाख सकते इसे लिए की इन ऊटारria की दिज़ तुले उससे आपके जैनल में बहुत ज्यादा चम्मा पाएंगे अच्छे आखों के उपर नहीं चे भी लगाईए आप अहल निकासा मसाज कर देची कर लेजिए अब सुझाइए देखिए आपको चाहरा क्लीन लग रहा है जब आपको चाहरा बहुत अच्छा लगेंगा शुर्थ विटामिन E की केप्सुल है उससे बहुत ज्यादा आपके चाहरे पर चमका जाएंगे देखिए कित्ती ओएली रहती हो आप सुबहुत निक प जाएंगी तो इसका जरूर करें आपको बहुत अच्छा रेजल दिखेंगे जो दाख स्पोर्ट है जो जाईयां वो कम हो जाएंगी जो डलने सागी चाहरे पर बहुत अच्छा आपका चाहरा ग्लो करने लगेंगा तो आप इसका जरूर करिए मैंने आज आपको बताए इ नए हैं और आपने लाइक ये सब्सक्राइब ने किया तो प्लीस लाइक ये सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि इसके बाद में जो भी कोई वीडियो डालो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपकी पास आए धरनेवाद